तो आइए अब हम जानते हैं मृदा वैज्ञानिक डॉक्टर ए के झा से कि इसके लिए सटीक तापमान और नमी क्या हो सकते हैं।
एक तो पहली बात, अजोला जैसा इसका नाम ही बताता है, एजो और एलायो से मिलकर के बना है। एजो मतलब सूखा, ड्राई, और एलायो मतलब मर जाना। सूखे में इसकी बढ़वार नहीं हो सकती है, पहली बात। और जो बहुत ठंडा है, टेम्परेचर जब चार डिग्री के नीचे चला जाता है सामान्यतया अपने बिहार की परिस्थिति में जनवरी के महीने में, तो ऐसी स्थिति में इसमें लाल रंग का होने लगता है। यदि कोई अजोला लाल रंग का होने लगे तो वह प्रदर्शित करता है कि यह वातावरण मेरे लिए अनुकूल नहीं है। फिर जब वह वातावरण अनुकूल होगा तो ऐसी स्थिति में पुनः वह लाल से हरा हो जाएगा। दूसरी बात कि जो सूखी हुई गर्मी है वह भी इसके लिए उपयुक्त नहीं होता है, तो सूखी हुई गर्मी में भी यह लाल होने लगता है। कहने का मतलब यह कि यदि इसका टेम्परेचर आपको 25-28 डिग्री के आसपास है तो इसके लिए उपयुक्त होगा। नमी यदि 60 प्रतिशत के ऊपर है अच्छी होगी, इवन पचासी प्रतिशत तक यदि इसमें ह्यूमिडिटी है तो बहुत अच्छी बात है। हाँ, ज़्यादा गर्मी के दिनों में यदि आप एग्रोनेट शेडिंग कर देते हैं तो ऐसी स्थिति में उसका विकास बहुत बढ़िया होगा और ऐसी स्थिति में आपको जो ये लाल होने की समस्या है ठंडक के दिनों में वह लाल भी नहीं होगा और उसकी बढ़वार और तेजी से होगा। कुल मिलाकर के कहने का अभिप्राय है कि जो कुछ अजोला चाहता है अपने वृद्धि विकास के लिए अनुकूलतम वातावरण, जो इसमें मिट्टी भी प्रयोग करते हैं उसका पीएच यदि सात के आसपास है तो उसमें बढ़िया विकास होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब आपका। तो किसान भाइयों, आपने देखा कि आप अजोला का उत्पादन करके किस तरह से इसको उपयोग कर सकते हैं पशु चारे के रूप में, कुक्कुट पालन के रूप में और फसल उत्पादन में वृद्धि लाने के लिए आप अजोला का इस्तेमाल कर सकते हैं जैव उर्वरक के रूप में भी। मुझे पूरी उम्मीद है कि आज का हमारा ये भाग आपके लिए बेहद रोचक और जानकारी देने वाला होगा। अगर आपको और भी कोई जानकारी चाहिए, अगर आपके मन में कोई सवाल आ रहा हो तो आप बेझिझक बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर आकर के विशेषज्ञ से सलाह ले सकते हैं। और हाँ, प्रकृति का ये अनुपम उपहार अजोला आपके लिए बेहतर हो सकता है, इस बात को आप मान लें और इसके उत्पादन को जल्द से जल्द अपना लें।